हेलो दोस्तों, मैं राहुल और मेरे पास है Oppo A78 5G और आज के शुरू में इसके features के बारे में बात करेंगे। इस फोन में जो हमें आउट ऑफ बॉक्स एंड्रॉयड 13 देखने को मिलता है, साथ साथ इनका खुद का कस्टम स्किन देखने को मिल जाता है जो कि है कलर ओएस 13.0, जहां पर काफ़ी सारे लेटेस्ट फीचर ऐड हुए हैं और काफ़ी सारे फीचर के बारे में मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं, जिनमें से एक फीचर है यहाँ पर रैम एक्सपेंड का। यहाँ पर आठ जी बी का रैम दिया गया है, आप चाहे तो और आठ जी बी रैम एक्सपेंड कर सकते हैं, टोटल सोलह जी बी का रैम हो जाता है। और यही नहीं, इसके साथ साथ आपको और भी बहुत सारे फीचर देखने को मिलेंगे, जैसे देख पाएंगे। तो इन सभी फीचर के बारे में मैं जो है एक्सप्लेन करने वाला हूँ, जिससे आप इस फोन को बड़े आराम से यूज़ कर पाएगा। तो ये वीडियो आप स्टिल एंड तक देख लीजिए, जिससे आपको मिल जाएगा इस फोन में क्या क्या फीचर दिया गया है। तो वीडियो को करते हैं फटाफट से स्टार्ट। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं, चैनल पे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लिया, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दिया, क्योंकि मैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस लाने की कोशिश करता हूँ। बाकी वीडियो पसंद आता है तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दिया, नहीं पसंद आता है डिसलाइक कर सकते हैं। तो फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं without wasting time. तो लेट्स गो। सो गाइस, सबसे पहले फीचर की बात करें तो इस फोन में आपको काफी सारे जेस्चर्स देखने को मिलते हैं। इसके लिए आपको आना पड़ेगा सेटिंग्स पे, स्क्रॉल डाउन करके सबसे नीचे आपको यहाँ पर एडिशनल सेटिंग्स का ऑप्शन में आ जाना है और यहाँ पर काफी सारे आपको जेस्चर्स या फिर यहाँ पर features देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले यहाँ पर सिस्टम नेविगेशन, सिस्टम नेविगेशन में आएगा तो आप चाहे तो यहाँ पर सिस्टम नेविगेशन जेस्चर्स को अलाउ दे सकते हैं। यहाँ पर जो है सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद अगर आपको लर्न करना है तो लर्न कर सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पर कैंसिल कर दीजिए, ये जो है सिलेक्ट हो जाएगा। बैक करना है कुछ इस तरीके से बैक कर सकते हैं, होम में कुछ इस तरीके से आ सकते हैं, रिसेंट ऐप कुछ इस तरीके से ला सकते हैं, प्रेस मतलब ऊपर उठा के होल्ड करने के बाद। और इवन अगर आपको जस्ट नहीं चाहिए तो यहाँ पर आपको जो है लेफ्ट राइट करने का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है नेविगेशन बार का। और इवन गूगल असिस्टेंट को आप चाहे तो यहाँ पर बंद भी कर सकते हैं। देन हमें देखने को मिल जाता है लैंग्वेज वगैरह का, कीबोर्ड वगैरह का, डेट एंड टाइम ऑप्शन देखने को मिलता है, जहां पर अगर देखिएगा तो टाइम फॉर्मेट 24 आवर का है। अभी जो है दो बज के अट्ठाईस मिनट हो रहा है और यहाँ पर देखिए चौदह बज के अट्ठाईस दिखा रहा है, तो मतलब चौदह अट्ठाईस दिखा रहा है। तो अगर आप इसको जो है सिलेक्ट कर लेते हैं ट्वेल्व आवर फॉर्मेट, तो यहाँ पर टू ट्वेंटी एट हो जाता है। तो कुछ इस तरीके से आप जो है फॉर्मेट को चेंज कर सकते हैं। डुअल क्लॉक अगर आपको एनेबल करना है तो ये भी आप जो है कर पाइएगा। देन हमें एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। एक्सेसिबिलिटी में कुछ खास नहीं है, यहाँ पर जो है आपको पावर बटन एंड कॉल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। एक्सेसिबिलिटी एक मेनू दिया गया है जिसको आप अगर अलाउ करते हैं तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको शॉर्टकट देखने को मिल जाता है। जो लोग ज़्यादातर अपने फ़ोन को जो है वन हैंड मोड में यूज़ करते हैं ना, उनके लिए ये फीचर काफ़ी बढ़िया है। बाकी एक्सेसिबिलिटी बटन कस्टमाइज वगैरह, लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन, विजन है, यहाँ पर हेयरिंग का है, मोनो ऑडियो वगैरह, और यहाँ पर जो है इंसुलेशन, ये सब देखने को मिलता है। एस्टिव बॉल का फीचर दिया गया है, ये काफ़ी बढ़िया फीचर है। इसको एनेबल करते हैं यहाँ पर आपको साइड में एक बॉल देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आप टैप करके बैक कर सकते हैं, डबल टैप करके होम में आ सकते हैं। ये सारे फीचर दिया गया है। आप इन फीचर में से जो है अपने फीचर को भी अलॉट कर सकते हैं, यहाँ पर सिलेक्ट करके अपने हिसाब से जो है इनमें फीचर डाल सकते हैं, या फिर यहाँ पर टैप मेनू का भी ऑप्शन दिया गया है, जस्ट टैप कीजिए और यहाँ पर आपको मेन्यू देखने को मिल जाता है, होम, लॉक वगैरह ये सब करने का। तो आप इन दोनों में से किसी एक को सिलेक्ट कर सकते हैं। ये आईफोन वाला फीचर दिया गया है, काफ़ी बढ़िया है, वन हैंड से जो फ़ोन को ज़्यादा कंट्रोल करते हैं उनके लिए काफ़ी बढ़िया है। नेक्स्ट है जेसन एंड मोशन, जहाँ पर काफ़ी सारे जेस्चर्स देखने को मिल जाता है। सबसे पहले यहाँ पर स्क्रीन ऑफ जेस्चर्स देखने को मिलता है, जहाँ पर इस ये जो बाय डिफॉल्ट ऑफ रहता है आपको इस एनेबल करना पड़ेगा। Double tap to wake up, यहाँ पर जो है डबल टैप कीजिएगा तो ये देखिए वेकअप हो जाता है। नेक्स्ट हमें देखने को मिल जाता है ड्रॉ ओपन, ओ मतलब कैमरा ओपन हो जाता है। तो यहाँ पर लॉक स्क्रीन में आप जो है ओ ड्रॉ कीजिएगा तो यहाँ पर जो है आपका कैमरा ओपन हो जाता है, जिसके आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। वी ड्रॉ करते हैं यहाँ पर टॉर्च लाइट, यहाँ पर आप चाहे तो म्यूजिक कंट्रोल कर सकते हैं। और इवन यहाँ पर तीन जो है आपको सिंबल देखने को मिल जाता है, उल्टा वी एम डब्ल्यू, जिनमें आप खुद का जो है ऐप अलॉट कर सकते हैं। यहाँ पर जो भी ऐप अलॉट वगैरह आप करना चाहते हैं उनको आप जो है यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं और सिंपली जो है वो ड्रॉ करते ही लॉक स्क्रीन में वो ऐप में आपको शॉर्टकट में लेकर चल जाएगा। देन हमें देखने को मिल जाता है three finger screenshot, three finger से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। स्क्रॉल स्क्रीनशॉट का भी ऑप्शन दिया गया है। और साथ साथ यहाँ पर आप जो है स्क्रीनशॉट में काफ़ी कुछ कस्टमाइज भी कर सकते हैं, जैसे कि आपने स्क्रीनशॉट लिया, सिलेक्ट किया और यहाँ पर देखिए आपको जो है कुछ लिखना है तो ये भी कर सकते हैं, कि कोई चीज़ हाइड करना है और यहाँ पर ट्रांसलेट करना है, डायरेक्ट ट्रांसलेट का भी ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो काफ़ी सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर स्क्रीनशॉट में देखने को मिलता है। साथ साथ यहाँ पर जो है थ्री फिंगर से टच करके भी आप जो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं होल्ड करने के बाद। राइज टू वेकअप का ऑप्शन दिया गया है, सिंपली इसको एनेबल कीजिएगा, फ़ोन को उठाएगा, वेकअप हो जाएगा। Left to ear answer call का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, सिंपली जो है फ़ोन को कान के सामने लेगा तो ऑटोमेटिकली आंसर कर देगा। ऑटो स्विच टू रिसीव का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। Flip to mute income call का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, फ्लिप करके जो है ऑटोमेटिकली म्यूट भी हो जाएगा, आपका फ़ोन रिंग वगैरह हो रहा है, आपको फ़ोन उठाना नहीं है तो ये भी आप कर सकते हैं। नेक्स्ट हमें देखने को मिल जाता है वन हैंड मोड, जो वन हैंड मोड आप जो है ईजिली एक्सेस कर पाएगा। उसके बाद हमें देखने को मिल जाता है पावर बटन। पावर बटन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फ़ोन को पहली बार अगर आप बूट करते हैं और यहाँ पर आप फ़ोन को स्विच ऑफ करना चाहते हैं तो यहाँ पर स्विच ऑफ होता ही नहीं है। गूगल असिस्टेंट यहाँ पर जो है बार बार आ जाता है। जितनी बार भी आप जो है फ़ोन को स्विच ऑफ करने वाले हैं होता है पावर बटन को प्रेस करके तो गूगल असिस्टेंट आ जाता है। तो इसका सॉल्यूशन यहाँ पर जो है पावर बटन में है। पावर बटन में आकर आप सिंपली यहाँ पर जो है पावर मेन्यू को सिलेक्ट कीजिएगा। यहाँ पर जैसे ही आप पावर मेन्यू को सिलेक्ट कीजिएगा उसके बाद पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड कीजिएगा, आपको पावर मेन्यू मिल जाएगा। देन आप यहाँ पर जो है रीस्टार्ट पावर ऑफ ये कर पाएगा। बाय डिफॉल्ट ये पता नहीं क्यों गूगल असिस्टेंट दे देता है। भाई पावर बटन है पावर ऑफ करने के लिए, गूगल असिस्टेंट देने के लिए थोड़ी है। तो ये कुछ कुछ जो है आईफोन टाइप का यहाँ पर जो है आपको कर दिया जाता है, क्योंकि आईफोन में भी पावर बटन प्रेस करने पर जो है फ़ोन स्विच ऑफ नहीं होता है, सीरी आ जाता है, तो उसी टाइप का कर दिया गया है। बाकी यहाँ पर जो है स्क्रीन शॉट से रिलेटेड जो कि मैंने आपको दिखाई दिया था, स्क्रीन रिकॉर्डिंग से रिलेटेड यहाँ पर दिया गया है, तो आप यहाँ पर चाहे तो स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं। आप जो है thousand eighty P sixty sixteen frame per second में जो यहाँ पर कर सकते हैं। यहाँ पर देखिएगा सिक्सटी एम बी पी एस का है। उसके बाद यहाँ पर आप जो है रिकॉर्डिंग फॉर्मेट कैमरा यहाँ पर देख सकते हैं। बाकी यहाँ पर टच वगैरह, यहाँ पर जो है कोडिंग वगैरह, ये सब आपको रिकॉर्ड से देखने को मिल जाता है। माइक साउंड यहाँ पर आना चाहिए कि नहीं, आप यहाँ पर एनेबल डिसेबल कर सकते हैं। सिस्टम और माइक दोनों का यहाँ पर साउंड आ जाएगा।
शेड्यूल पावर ऑन ऑफ का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ से आप डायरेक्टली ओटीजी कनेक्शन को एनेबल कर सकते हैं, सिस्टम सर्विस और साथ साथ यहाँ पर बैकअप रीसेट का भी यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर आपको बैकअप वगैरह करना है, रीसेट करना है फ़ोन को, डायरेक्टली यहाँ से आप कर पाइएगा। नेक्स्ट बात करें तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे स्पेशल फीचर देखने को मिलते हैं। इसके लिए आपको आना पड़ेगा इसके सेटिंग्स ऑप्शन में, स्क्रोल डाउन कीजिएगा और नीचे की तरफ यहाँ पर जो है स्पेशल फीचर्स देखने को मिल जाता है। यहाँ पर काफ़ी सारे आपको फीचर देखने को मिलता है। सबसे पहले यहाँ पर स्प्लिट स्क्रीन, जो कि यहाँ पर जो है थ्री फिंगर आप करते हैं यहाँ पर आपका जो है एनेबल हो जाता है, जो भी जो है स्प्लिट स्क्रीन को सपोर्ट करता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैंने यूट्यूब को ओपन किया है और थ्री फिंगर से अप करते ही यहाँ पर जो है स्प्लिट स्क्रीन हो जाता है और मैं यहाँ पर जो है दो दो एप्लीकेशन का यूज़ आराम से कर पाऊँगा। जो सपोर्ट करेगा केवल वही जो है स्प्लिट स्क्रीन को यहाँ पर जो है सपोर्ट करेगा और जो सपोर्ट नहीं करता है वो नहीं करेगा। बाकी यहाँ पर आप जो है बीच में क्लिक करके स्वाइप अप स्वाइप डाउन कर पाइएगा। यहाँ पर देखिए ये ऑप्शन दिया गया है और एग्जिट के लिए यहाँ पर कुछ इस तरीके से आप एग्जिट कर पाइएगा। देन हमें यहाँ पर जो है और एक फीचर देखने को मिलता है जो कि है फ्लेक्सिबल विंडो का, बट अनफॉर्चुनेटली ये जो है वर्क नहीं कर रहा है, कोई बग है। यहाँ पर जो है कुछ इस तरीके से फ्लोटिंग विंडो हो जाता है, बट मैंने काफ़ी ट्राई किया बट ये वर्क नहीं कर रहा है। नेक्स्ट हमें देखने को मिल जाता है क्विक रिटर्न का, तो यहाँ पर जो है आप क्विकली रिटर्न वगैरह हो सकते हैं। ये भी फ्लेक्सिबल विंडो से ही जो है रिलेटेड है, मतलब यहाँ पर मल्टी विंडो से, बट ये भी जो है उसकी वजह से वर्क नहीं कर रहा है। देन हमें देखने को मिल जाता है स्मार्ट साइड बार का, तो आप इसको एनेबल कर सकते हैं और साइड में कुछ इस तरीके से आपको बार आ जाता है और यहाँ पर देखिए साइड बार आपका ओपन हो जाता है। आप यहाँ पर चाहे तो एडिट करके और भी एप्लीकेशन को ऐड कर सकते हैं और भी यहाँ पर शॉर्टकट वगैरह ले सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर जो है स्क्रीनशॉट वगैरह है, वीडियो रिकॉर्ड का है शॉर्टकट, तो आप इसका चाहे तो इस्तेमाल कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। देन हमें देखने को मिल जाता है किड्स स्पेस। किड्स स्पेस यहाँ पर जो है बच्चों के लिए काफ़ी बढ़िया है। अगर आपके घर में बच्चे हैं और आप बच्चों को यहाँ पर जो है पढ़ने वगैरह के लिए देते हैं फ़ोन, तो यहाँ पर सबसे पहले आप अपना पासवर्ड वगैरह जो है सिलेक्ट कर लीजिएगा। अगर आपका पासवर्ड दिया हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर जो है आपको दोबारा पासवर्ड देने की ज़रूरत नहीं है। मेरा जो है दिया हुआ नहीं था। और जो भी एप्लीकेशन आप जो है अपने बच्चों को देना चाहते हैं आप उसे सिलेक्ट कीजिए, यहाँ पर नेक्स्ट कीजिए। यहाँ पर कितना टाइम आप देना चाहते हैं अपने बच्चों को, एक घंटा के लिए यूज़ करने के लिए या फिर यहाँ पर 45 मिनट के लिए, या फिर आप यहाँ पर कस्टम अपने हिसाब से टाइम लगा सकते हैं। तो मैं वन आवर सेलेक्ट कर लेता हूँ, नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आपको जो है दो ऑप्शन देखने को मिल जाता है, आई प्रोटेक्शन, यानी आपके बच्चों को आंखें को जो है कोई दिक्कत ना हो। यहाँ पर वाइट पेज होने की वजह से जो है कभी कभार ये हार्श हो जाता है, तो आप इन दोनों को एक्टिविटी रखिएगा अगर बच्चों को दे रहे हैं तो वो काफ़ी बढ़िया रहता है। उसके बाद यहाँ पर अलाउ वगैरह कीजिए और आप देखिए यहाँ पर किड स्पेस में आप पहुँच चुके हैं। और अगर देखिएगा तो यहाँ पर दो ही एप्लीकेशन है। एग्जिट अगर मैं करता हूँ तो यहाँ पर पासवर्ड मांगता है, अदरवाइज एग्जिट नहीं हो पाएगा। पेरेंटल कंट्रोल में अगर मैं जाता हूँ तो भी पासवर्ड मांगता है, अदरवाइज एग्जिट नहीं हो पाता है। नोटिफिकेशन पैनल वगैरह नीचे नहीं आता है। बैक करने पे भी ये बैक नहीं होता है, होम बटन प्रेस करने पे भी। यही दो एप्लीकेशन वो यूज़ कर पाएंगे, जिससे आपका डेटा भी सेव रहता है और साथ साथ यहाँ पर जो है बच्चे जो है मोबाइल को यूज़ भी कर पाएंगे। तो आप चाहें तो यहाँ पर और शॉर्टकट भी ऐड करने को बोल रहे हैं तो आप यहाँ पर चाहे तो शॉर्टकट भी ऐड कर पाएंगे।
देन हमें यहाँ पर सिंपल मोड देखने को मिल जाता है। अगर ये फ़ोन किसी बुज़ुर्ग को आप दे रहे हैं ना, तो यहाँ पर सिंपल मोड में जैसे ही आप यहाँ पर जो एंट्री ले लेते हैं, फ़ोन के सारे आइकॉन्स आप देखिए इतने बड़े बड़े हो जाते हैं। ये देख पाएंगे कितना बड़ा बड़ा देखने को मिल रहा है। सेटिंग्स वगैरह यहाँ पर फ्रंट, यहाँ पर देखिए कितना बड़ा बड़ा आपको देखने को मिल रहा है। इवन यहाँ पर सब कुछ जो है चेंज हो जाता है। ऑल सेटिंग्स पर अगर यहाँ पर आते हैं तो ये देखिए ये सारे सेटिंग्स हमें जो है कुछ इस तरीके के बड़े बड़े दिखने को मिल जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर ये बेसिकली बुज़ुर्ग के लिए, उनके आँखों को जो है देखने में जो है दिक्कत ना हो उनके लिए, क्योंकि कभी कभार जो है बुज़ुर्ग लोग क्या करते हैं ना, देख नहीं पाते छोटे छोटे अक्षर को, तो उनके लिए। और एग्जिट होना है तो यहाँ पर सिंपल आकर आप जो है एग्जिट हो पाएंगे और ये ऑटोमेटिकली आपका जो है एग्जिट हो जाएगा। नेक्स्ट बात करें, अगर आप इसके होम स्क्रीन को अपने हिसाब से कस्टमाइज करना चाहते हैं, आइकॉन को चेंज करना, थीम को, वॉलपेपर को, साथ साथ यहाँ पर फ्रंट स्टाइल को, तो ये आप बड़े आराम से कर सकते हैं। इसके लिए आपको आना पड़ेगा सेटिंग्स पे, उसके बाद यहाँ पर वॉलपेपर एंड स्टाइल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर सेलेक्ट कीजिएगा, वॉलपेपर चेंज कर सकते हैं, थीम है, फ्रंट स्टाइल है, आइकॉन है, साथ साथ यहाँ पर आपको कलर भी चेंज करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर कलर को भी चूज कर सकते हैं। और यही नहीं, यहाँ पर अगर आप क्विक सेटिंग्स पे आइएगा तो यहाँ पर क्विक सेटिंग्स में जो आपको सर्कल देखने को मिलता है, इसको भी आप जो है अपने अकॉर्डिंग शेप दे सकते हैं। ये देखिए काफ़ी सारे शेप अवेलेबल है, जो भी आपको पसंद हो उस शेप में जो है ये हो जाता है। तो यहाँ पर आप चाहें तो इसको अपने हिसाब से कर सकते हैं। नेक्स्ट हमें देखने को मिल जाता है home screen and lock screen. तो यहाँ पर आप home screen and lock screen से रिलेटेड काफ़ी सारे कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। यही वाला ऑप्शन अगर आपको नॉर्मल होम स्क्रीन से लाना है तो डबल फिंगर से कुछ इस तरीके से करना है। और देखिए नीचे काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, वॉलपेपर का, आइकॉन का, विजिट्स का। वॉलपेपर में वॉलपेपर चेंज कर सकते हैं, आइकॉन में जाकर यहाँ पर आइकॉन चेंज कर सकते हैं, जो कि मैंने आपको पहले ही दिखा दिया था। विजिट्स में विजिट्स यहाँ पर शॉर्टकट देखने को मिल जाता है। लेआउट देखिएगा तो यहाँ पर इसको सिलेक्ट कीजिएगा तो देखिए लेआउट चेंज कर सकते हैं। फोर इंटू सिक्स, यहाँ पर फोर एप्लीकेशन कुछ इस तरीके से, सिक्स एप्लीकेशन कुछ इस तरीके से। तो आप चाहे तो फाइव इंटू फाइव कर सकते हैं, फाइव इंटू सिक्स कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कौन सा सिलेक्ट करना चाहते हैं। देन हमें देखने को मिल जाता है मोर, मोर के ऑप्शन में आएंगे तो वही सेम मेन्यू आपका ओपन हो जाता है। यहाँ पर देखिएगा सबसे पहले होम स्क्रीन मोड देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको स्टैंडर्ड मोड चाहिए या फिर ऐप ड्रॉयर, आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। मुझे ऐप ड्रॉयर काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है। देन यहाँ पर वही सेम होम स्क्रीन लेआउट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आइकॉन पुल डाउन जेस्चर्स का ऑप्शन देखने को मिलता है, इसको एनेबल कीजिएगा। एनेबल करने के बाद यहाँ पर जो है आप सिंपली जो है साइड से आइकॉन को जो है कुछ इस तरीके से जो है, अरे हो जा, तो इस तरीके से आप जो है वन हैंड से जो है आराम से यूज़ कर पाएगा आइकॉन को। तो ये जो है आइकॉन पुल डाउन का जो है आपको फीचर देखने को मिलता है। और यहाँ पर एक चीज़ मैं दिखाना भूल गया था जो कि है ट्रांसलेट। यहाँ पर जो है आप कुछ इस तरीके से जो है इफेक्ट, ट्रांसलेट इफेक्ट को जो है अप्लाई कर सकते हैं और ये जो है अप्लाई होने के बाद कुछ इस तरीके से लगता है। देन हमें देखने को मिल जाता है यहाँ पर जो है लॉक स्क्रीन। तो यहाँ पर लॉक स्क्रीन जो है layout lock, home screen layout, इसको सिलेक्ट करते ही यहाँ पर जो है आपका होम स्क्रीन लेआउट लॉक हो जाता है। आप किसी भी एप्लीकेशन को कहीं पर भी हटा नहीं पाएगा, कहीं पर भी ले नहीं पाएगा, ना ही उसे इरेज कर पाएगा। तो ये प्रॉपरली आपके जो होम स्क्रीन में जो भी एप्लीकेशन होता है उन्हें लॉक कर देता है लेआउट को। और जैसे ही मैं इसे हटा देता हूँ, यहाँ पर जो आप किसी को भी सिलेक्ट कर सकते हैं, कहीं पर भी किसी भी पेज में ले जाके ट्रांसफ़र कर पाइएगा। तो आप चाहें तो सेफ्टी के लिए इसको कर सकते हैं। देन हमें यहाँ पर स्मार्ट सर्च का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ऐप ड्रॉयर का। देन हमें आइकॉन ऑटो फिल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसको एनेबल करते ही जो भी जो है आइकॉन इधर उधर होगा ऑटोमेटिकली वो जो है फील हो जाएगा, एक फोल्डर बन जाएगा। डबल टैप टू लॉक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ये मेरा फेवरेट है, इसको एनेबल कीजिएगा। यहाँ पर जो आपको बार बार पावर बटन प्रेस करके लॉक करने की जरूरत नहीं, कहीं भी खाली जगह है डबल टैप कीजिएगा, फ़ोन जो आपका लॉक हो जाएगा। अनलॉक करने के लिए आपको अपना पासवर्ड दे देना है, देन आपका फ़ोन जो है अनलॉक होगा। तो ये वाला जो फीचर है ये काफ़ी बढ़िया है। देन हमें देखने को मिल जाता है स्वाइप डाउन होम स्क्रीन जो है आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है, नोटिफिकेशन ड्रॉयर या फिर ग्लोबल सर्च भी आप कर सकते हैं। बट यहाँ पर नोटिफिकेशन ड्रॉयर करने से क्या होता है ना, डायरेक्टली आप कुछ इस तरीके से ड्रॉयर कीजिएगा और नोटिफिकेशन ड्रॉयर आपका आ जाएगा और इन सारे शॉर्टकट का मज़ा उठा सकते हैं। काफ़ी सारे शॉर्टकट दिए गए हैं जिसके आप सभी जानते होंगे अगर आपने पहले कभी कोई एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ किया होगा। और एडिट करने के लिए यहाँ पर क्लिक करके आप यहाँ पर जो एडिट पे जाकर यहाँ पर और भी जो है शॉर्टकट वगैरह को डायरेक्टली आप जो है शॉर्टकट में ले सकते हैं और इनका मज़ा उठा सकते हैं। जो भी एप्लीकेशन आप इंस्टॉल कीजिएगा उस हिसाब से यहाँ पर आपको जो है नोटिफिकेशन शॉर्टकट भी देखने को मिल जाएगा। बस एडिट पे जाकर आपको जो है देख लेना है कौन कौन से जो है एप्लीकेशन के क्या क्या शॉर्टकट आए हुए हैं। देन हमें राइज टू वेकअप का ये मैंने दिखाई दिया था, डबल टैप टू वेकअप का ये भी दिखा दिया था। लॉक स्क्रीन शॉर्टकट का अगर मैं दिखाऊँ तो यहाँ पर लॉक स्क्रीन में जो है कुछ इस तरह के दो शॉर्टकट आपको देखने को मिलते हैं। आप चाहे तो यहाँ पर चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से, आपको जो भी चाहिए होगा वो आप जो है यहाँ पर ले सकते हैं। लॉक स्क्रीन मैगजीन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इसको क्लिक कीजिएगा, कंटिन्यू कीजिएगा, एग्री वगैरह कर दीजिएगा, इसको एनेबल कर दीजिएगा। तो यहाँ पर क्या होता है ना, फ़ोन को जब भी आप लॉक कीजिएगा, प्रेस कीजिएगा, यहाँ पर हर बार आपको एक नया वॉलपेपर देखने को मिलेगा। ये देखिए, तो ये है लॉक स्क्रीन मैगजीन। और यहाँ पर जैसे ही ये इंटरनेट से कनेक्ट हो जाता है, यहाँ पर आपको और भी नए नए जो है लॉक स्क्रीन में जो है वॉलपेपर देखने को मिलेंगे अच्छे अच्छे। देन हमें क्लॉक स्टाइल देखने को मिल जाता है। क्लॉक स्टाइल यहाँ पर जो आप चेंज कर सकते हैं, यहाँ पर हॉरिजॉन्टल हो गया, वर्टिकल हो गया, दो ही जो है दिया गया है। देन हमें देखने को मिल जाता है यहाँ पर जो है पॉकेट जो है अनवांटेड टच का, तो इसको एनेबल करने, ये ऑलरेडी एनेबल रहता है। पॉकेट में अगर आपका फ़ोन है अनवांटेड टच वगैरह से ये तो बचाता है। आप देखिए, ये देखिए अनवांटेड टच से बचाता है। यहाँ पर प्रॉक्सिमिटी सेंसर के थ्रू ये जो है होता है काम। और अभी देख पा रहे होंगे हाथी वगैरह आ गया, मतलब अभी से ही एक्टिवेट हो गया है वो लॉक स्क्रीन मैगजीन। उसके बाद हमें देखने को मिल जाता है रिसेंट टास्क मैनेजर। ये जो है यहाँ पर आप इसे एनेबल कर दीजिएगा। एनेबल करते ही अगर आप देखिएगा तो यहाँ पर आपको जो है रैम शो होने लगे। ये देखिए यहाँ पर आपका जो है आठ जी बी का रैम है, चार जी बी इंक्लूडेड है, तो यहाँ पर चार जी बी जो है अवेलेबल है, अभी फ्री है।
आपके आठ जी बी रैम में से, तो ये आपको शो कर देता है। और अगर मैं इसे डिसेबल कर देता हूँ तो ये देखिए यहाँ पर जो है अब रैम शो नहीं हो रहा है। तो अगर आपको रैम शो करवाना है तो यहाँ पर जो है रिसेंट टास्क मैनेजर को आपको एनेबल कर देना है। देन आपको यहाँ पर जो है रैम शो होने लगेगा और आप देख पाएंगे आपका रैम कितना अवेलेबल है, कितना फ्री है। नेक्स्ट भी बात करें, अगर आप यहाँ पर एप्लीकेशन लॉक करना चाहते हैं, कोई भी ऐप को हाइड करना चाहते हैं, साथ साथ प्राइवेसी सेटिंग्स वगैरह यहाँ पर हाइड करना चाहते हैं, तो ये आप बड़े आराम से कर सकते हैं। इसके लिए आपको आना पड़ेगा सेटिंग्स में, उसके बाद यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पर जो है प्राइवेसी में आ जाना है। प्राइवेसी में आने के बाद यहाँ पर प्राइवेसी में आ जाना है और यहाँ पर आप देखिएगा आपको ऐप लॉक, ऐप हाइड, साथ साथ यहाँ पर जो है प्राइवेट सेव का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ऐप लॉक पे जाकर आप यहाँ पर जो है पासवर्ड वगैरह दे दीजिए, यहाँ पर जो है जो भी पासवर्ड आप सेलेक्ट कीजिएगा। देन आप यहाँ पर ऐप लॉक को एनेबल कीजिएगा, सेटिंग्स जाइएगा, यहाँ पर जो है पासवर्ड आपको देने को बोलेगा। अगर आपको यहाँ पर जो है पैटर्न वगैरह देना है तो आप यहाँ पर यूज़ डिफ़ॉल्ट पासवर्ड टाइप को सिलेक्ट करके यहाँ पर आप आराम से पैटर्न को जो है सिलेक्ट कर सकते हैं। देन हमें यहाँ पर जो है कुछ आंसर वगैरह देना है क्वेश्चन का। अब मैं यहाँ पर गूगल क्रोम को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर मैंने सिलेक्ट कर लिया है। सेटिंग्स पे जा सकता हूँ। सेटिंग्स पे जाने के बाद यहाँ पर देखिएगा आप अपने अकॉर्डिंग दे सकते हैं, फिंगरप्रिंट लॉक वगैरह यहाँ से एनेबल कर सकते हैं। लॉक ऐप यहाँ पर क्या करना है, एग्जिट करते हैं यहाँ पर ऐप से जो है लॉक होना जाना चाहिए या फिर यहाँ पर जो है एक बार जो है सिर्फ होना चाहिए। तो मैं यहाँ पर जो है एग्जिट ऐप हमेशा सिलेक्ट करके रखता हूँ क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहता है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर ओपन करता हूँ, मैं यहाँ पर जो पासवर्ड दिया, ओपन हो गया, मिनिमाइज़ करता हूँ, यहाँ पर देखिए फिर से लॉक हो गया। तो एग्जिट अगर आप सिलेक्ट करके रखिएगा तो कुछ इस तरीके से होगा, अदरवाइज़ यहाँ पर जो है आपका कोई भी यूज़ कर पाएगा। देन हाइड ऐप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ पर वही सेम आपका पासवर्ड काम करता है जिस भी एप्लीकेशन को आप हाइड करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर क्रोम को ही हाइड करना चाहता हूँ, बाकी सेटिंग्स पे जाकर यहाँ पर जो है पासवर्ड सेलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा कोड वही सिलेक्ट कीजिएगा जो आपको याद रहे। यहाँ पर देखिए आपको हैशटैग देकर कोड देना है, हैशटैग वन टू थ्री फोर चार है देकर यहाँ पर जो है चार डिजिट का यहाँ पर जो है नंबर देना है और दो हैशटैग आगे पीछे। देन यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर जो आपको रिमेंबर रखना पड़ेगा। डन करते ही यहाँ पर जो आपका हो गया। अब यहाँ पर कैसे दे सकते हैं, तो यहाँ पर डायलर पे जाएगा। डायलर पे जाने के बाद यहाँ पर हैशटैग आप अपना जो है नंबर दीजिएगा और यहाँ पर कीजिएगा तो हाइड ऐप यहाँ पर आपका जो है ओपन हो जाएगा। अनहाइड करने के लिए प्रेस एंड होल्ड कीजिए या फिर यहाँ पर जो है आप सेटिंग्स पे चल जाइए। सेटिंग्स पे जाने के बाद वही सेम आप ऑप्शन में जाइए और यहाँ पर हाइड ऐप पे जाइएगा और यहाँ पर अपना पासवर्ड दे दीजिएगा। पासवर्ड देने के बाद यहाँ से आप जो है अनहाइड कर सकते हैं किसी भी एप्लीकेशन को। प्राइवेट सेफ यहाँ पर रहेगा तो यहाँ पर आप जो है इमेज वगैरह, डॉक्यूमेंट वगैरह ये सब आप यहाँ पर जो है कर सकते हैं। यहाँ पर गॉट इट कीजिएगा तो देखिए इमेज हो गया, ऑडियो हो गया, डॉक्यूमेंट हो गया, अदर फाइल हो गया, ये जो है आप प्राइवेट सेफ में रख पाइएगा। नेक्स्ट बात करें वह है स्क्रीन पिनिंग। आप में से काफ़ी लोग जो है अपने फ़ोन को जो है बच्चों को देते हैं यूट्यूब वगैरह ओपन करके, तो बट कभी कभार क्या होता है ना, यूट्यूब पे अगर बच्चों को देते हैं तो वो जो यूट्यूब से हटकर कोई भी एप्लीकेशन यूज़ करने लगते हैं या फिर किसी फ्रेंड को देते हैं कोई एप्लीकेशन वगैरह यूज़ करने के लिए, तो उनको पिन करके दे सकते हैं। कैसे? सेटिंग्स पे आना है, स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पर आपको आ जाना है पासवर्ड एंड सिक्योरिटी में, और यहाँ पर आप जो है फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट ये सब आप लगा ही सकते हैं, मैनेज पासवर्ड वगैरह कर सकते हैं। सिस्टम सिक्योरिटी पे आ जाना है, जहाँ पर फाइंड माई डिवाइस ये सब आपको देखने को मिल जाता है, स्मार्ट लॉक, पेमेंट प्रोटेक्शन ये सब आपको देखने को मिल जाता है, इंस्टॉलेशन सोर्स वगैरह जहाँ पर आप जो इंस्टॉलेशन वगैरह कोई अलग एप्लीकेशन करते हैं तो यहाँ से आप एनेबल दे सकते हैं, मतलब परमिशन दे सकते हैं। और सबसे नीचे आपको देखने को मिल जाता है पिन ऐप का ऑप्शन, इसको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद इसको एनेबल करना है। एनेबल करने के बाद यहाँ पर बस काम हो गया। अब क्या करना है, आपको यहाँ पर यूट्यूब को ओपन करना है, देन रिसेंट टैब को टैप करना है, यहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को, स्प्लिट स्क्रीन, लॉक वगैरह, पिन, ये सब देखने को मिल जाता है। तो पिन में आपको सिलेक्ट कर लेना। पिन में जैसे ही सिलेक्ट कीजिएगा यहाँ पर आपको बता देगा कैसे आप एग्जिट कर पाइएगा। ट्यूटोरियल आपका दे देता है, चाहे आपका जेसस हो या फिर नॉर्मल हो, तो एक बार में ट्यूटोरियल दे देगा। अब यहाँ पर देखिए रिसेंट टैब नीचे नहीं आएगा, कुछ भी नहीं आएगा, सिर्फ यहाँ पर यूट्यूब ही चलेगा। एग्जिट करने के लिए दोनों को एक साथ प्रेस कीजिए, फ़ोन यहाँ पर लॉक हो जाएगा। आप अपना पासवर्ड दीजिए, देन यहाँ पर आप जो है एग्जिट कर पाइएगा। नेक्स्ट यहाँ पर छोटे मोटे काफ़ी सारे फीचर देखने को मिल जाते हैं। सेटिंग्स पे आ जाएगा और यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन में छोटे मोटे फीचर देखने को मिल जाता है। वाईफाई में वाईफाई, मोबाइल नेटवर्क में मोबाइल नेटवर्क, ब्लूटूथ में ब्लूटूथ, कनेक्टिंग शेयर में अगर देखिएगा तो यहाँ पर का एंड्रॉइड कार ऑटो का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, स्क्रीन कास्ट वगैरह का भी फीचर देखने को मिल जाता है। वॉलपेपर स्टाइल मैंने बता ही दिया था, होम स्क्रीन, लॉक स्क्रीन ये मैंने बता ही दिया था। डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस पे आएगा तो यहाँ पर आपको लाइट मोड देखने को मिल जाता है, जहाँ पर शेड्यूल लगा सकते हैं। डार्क मोड भी देखने को मिल जाता है, यहाँ पर भी आप चाहे तो शेड्यूल लगा सकते हैं। और साथ साथ यहाँ पर ब्राइटनेस यहाँ पर कम ज़्यादा कर सकते हैं, ऑटो ब्राइटनेस को आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। स्क्रीन कलर मोड देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आप जो है स्क्रीन के कलर मोड को यहाँ पर नेचुरल, वार्म या फिर यहाँ पर कूल अपने हिसाब से कर सकते हैं। आई कंफर्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इसको एनेबल करते हैं यहाँ पर स्क्रीन ब्राउनिश सा हो जाता है और आप अपने अकॉर्डिंग इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। डार्क मोड जो है काफ़ी जगह पर काम नहीं करता है, जैसे कि वेबसाइट वगैरह में, तो ये आपके आंखों को जो है सेफ रखता है रीडिंग वगैरह करते टाइम, रात को स्पेशली अंधेरे में। शेड्यूल भी चाहे तो लगा सकते हैं। देन हमें फ्रंट यहाँ पर देखने को मिल जाता है, जहाँ पर जो है फ्रंट को ज़्यादा कम ज़्यादा बड़ा, यहाँ पर साथ साथ स्टाइल भी यहाँ पर काफ़ी सारे दिए गए हैं, तो ये आप यहाँ पर करके अप्लाई कर सकते हैं। डिस्प्ले साइज़ को भी आप बड़ा कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर जो है वीडियो कलर वगैरह यहाँ पर ऑटो रोटेट देखने को मिल जाता है, ऑटो स्क्रीन ऑफ वगैरह देखने को मिल जाता है। स्क्रीन रिफ्रेश रेट को यहाँ पर आप जो है चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर जो है स्टैंडर्ड सिक्सटी एफ पी एस और यहाँ पर जो है हाई नाइन्टी एफ पी एस, इन दोनों में से कोई भी आप सिलेक्ट करके रख सकते हैं। देन हमें देखने को मिल जाता है फुल स्क्रीन ऐप, कोई भी एप्लीकेशन आपका फुल स्क्रीन को सपोर्ट नहीं कर रहा है तो यहाँ से आप कर सकते हैं। और साथ साथ यहाँ पर कस्टम ऐप वगैरह भी देखने को मिल जाता है। और लास्ट में हमें जो है फुल स्क्रीन डिस्प्ले का भी ऑप्शन देखने को मिलता है, जो कि एप्लीकेशन वगैरह जो सपोर्ट नहीं करता है उनको यहाँ पर देखने को मिल जाता है।
देन हमें नेक्स्ट देखने को मिल जाता है साउंड एंड वाइब्रेशन। यहाँ पर आप साउंड एंड वाइब्रेशन से रिलेटेड कस्टमाइज वगैरह कर सकते हैं, रिंगटोन वगैरह, यहाँ पर मैसेज साउंड, यहाँ पर जो है आपका हैप्टिक फीडबैक, ये सब कर सकते हैं। मेरा फेवरेट है do not disturb. Do not disturb मैं यहाँ पर जो है एनेबल करता हूँ, शेड्यूल लगा कर रखता हूँ। शेड्यूल जितने बजे आपको जो है फ़ोन को साइलेंट करना है उतने बजे ऑटोमेटिकली साइलेंट हो जाएगा और सुबह उठते ही ऑटोमेटिकली अनसाइलेंट हो जाएगा। मतलब आप यहाँ पर टाइमर अगर लगा देते हैं, काफ़ी बार जो हम लोग फ़ोन को साइलेंट करके अनसाइलेंट करना भूल जाते हैं और काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट कॉल मिस हो जाता है। इवन यहाँ पर काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट कॉल जिनको हम प्राइवेसी देते हैं, जैसे गर्लफ्रेंड हो गया, मॉम हो गया, डैड हो गए और इवन बॉस हो गया, तो यहाँ पर आप डू नॉट डिस्टर्ब करते हुए भी उनके कॉल को प्राइवेसी दे सकते हैं। मतलब आपका अगर डू नॉट डिस्टर्ब पे भी है तो यहाँ पर उनका कॉल जो है आएगा तो रिंग बजेगा। यहाँ पर आप जो है पीपल को सिलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर एप्लीकेशन को भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। मतलब कुछ कुछ एप्लीकेशन के आपको अगर जो नोटिफिकेशन चाहिए तो उसको भी सिलेक्ट कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर देख पाएंगे सारे ऑप्शन आप यहाँ पर अपने से जो है देख के अच्छे से जो है समझ के कर लीजिएगा। नेक्स्ट हमें देखने को मिलता है नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार। यहाँ पर नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार से रिलेटेड काफ़ी कुछ कस्टमाइज कर सकते हैं। लॉक स्क्रीन में अगर देखिएगा तो यहाँ पर जो आपका नोटिफिकेशन बार नीचे आ जाता है और यहाँ से कोई भी आपके लोकेशन को ऑफ कर सकता है। इवन यहाँ पर जो है कोई भी जो है टॉर्च को ऑन ऑफ या फिर आपके वाईफाई को एनेबल डिसेबल यहाँ से ही डायरेक्टली एक्सेस कर पाएगा। बट अगर आप इस नोटिफिकेशन बार को ही जो है यहाँ नोटिफिकेशन पैनल से हाइड करना चाहते हैं तो ये आप कर सकते हैं। आपको यहाँ पर जो है नोटिफिकेशन स्टेटस बार पे आना है, लॉक स्क्रीन पे आना है। लॉक स्क्रीन पे आने के बाद यहाँ पर देखिएगा आपको जो है स्वाइप डाउन लॉक स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इसको जो है डिसेबल कर देना है। That's it. अब यहाँ पर देखिए मैं जो है नीचे करने की कोशिश करूँगा बट आएगा नहीं नोटिफिकेशन स्टेटस बार। तो ये काफ़ी हेल्पफुल है स्पेशली जो है आपके लिए, क्योंकि आप को अगर नोटिफिकेशन एक्सेस करना है तो आप लॉक को ओपन करके एक्सेस कर पाएगा। बाकी यहाँ पर जो और भी बहुत कुछ कस्टमाइज है, जैसे कि यहाँ पर जो है बर्न वगैरह है, ये आप देख सकते हैं अपने हिसाब से। फिर आइकॉन बैजेस वगैरह देखने को मिल जाता है, जहाँ पर अगर आपको बैजेस वगैरह नहीं चाहिए तो यहाँ पर जो है आप अपने अकॉर्डिंग जो है नन कर सकते हैं, या फिर वन टू थ्री ऐसे चाहिए तो ये आप जो है सिलेक्ट कर सकते हैं। काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इवन यहाँ पर स्टेटस बार पे आएगा तो देखिए यहाँ पर नोटिफिकेशन आइकॉन देखने को मिलता है। तो ये देखिए आइकॉन जो भी आता है, या फिर आप यहाँ पर नंबर सेलेक्ट कीजिएगा तो ये देखिए यहाँ पर नंबर आ जाता है आइकॉन के जगह पर। तो आपको आइकॉन चाहिए या फिर नंबर चाहिए वो आप देख लीजिएगा यहाँ पर जो भी नोटिफिकेशन वगैरह आता है। बाकी बैटरी स्टाइल यहाँ पर जो है टोटल तीन तरह का दिया गया है, लूप में है, यहाँ पर वर्टिकल में है और यहाँ पर हॉरिजॉन्टल में। ये देखिए अगर मैं वर्टिकल में करता हूँ कुछ इस तरीके से, हॉरिजॉन्टल में करता हूँ कुछ इस तरीके से, और अगर मैं यहाँ पर जो है लूप में कर देता हूँ तो कुछ इस तरीके से, और अगर नहीं चाहिए तो यहाँ पर जो है डू नॉट शो आप कर सकते हैं। देन यहाँ पर बैटरी परसेंटेज को एनेबल डिसेबल कर सकते हैं, रियल टाइम नेटवर्क वगैरह को, ब्लूटूथ को यहाँ पर जो है जो भी आइकन वगैरह यहाँ पर शो करना है वो यहाँ से एनेबल कर सकते हैं, नहीं शो करना है यहाँ से आप डिसेबल कर दीजिएगा, सामने वाले को जो है वो आइकॉन देखने को नहीं मिलेगा। देन हमें ये देखने को मिल जाता है मोर सेटिंग्स। मोर सेटिंग्स पे आइएगा तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले से रिलेटेड सेटिंग्स देखने को मिल जाता है। बाकी यहाँ पर बबल वगैरह ये सब जो है आपको देखने को मिल जाता है, हिस्ट्री वगैरह देखने को मिल जाता है।
देन यहाँ पर जो है एप्लीकेशन वगैरह को आप यहाँ से एनेबल डिसेबल कर पाएगा। उसके बाद हमें यहाँ पर ऐप देखने को मिल जाता है। ऐप में आएगा तो यहाँ पर आपको जो है ऐप क्लोन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ऐप क्लोन में बेसिकली आप जो है सोशल मीडिया नेटवर्क को क्लोन कर सकते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, इन सबको आप यहाँ पर चाहे तो क्लोन कर सकते हैं। देन ऐप मैनेजमेंट में जाकर आप किसी भी एप्लीकेशन का क्लियर डेटा क्लियर कैसे कर सकते हैं, एप्लीकेशन को सिलेक्ट करना है, स्टोरेज यूजेज में जाना है और यहाँ पर देखिए क्लियर डेटा और क्लियर कैसे का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। डायरेक्टली आप क्लियर डेटा क्लियर कैसे कर सकते हैं। फेसबुक वगैरह में ये काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि फेसबुक काफ़ी ज़्यादा डेटा को जो है आपके फ़ोन में स्टोर करके रखता है। बाकी यहाँ पर जो है ऐप लॉक यहीं से ही आप एक्सेस कर पाइएगा। देन पासवर्ड एंड सिक्योरिटी ये मैंने पहले ही बता दिया था, प्राइवेसी पहले ही बताया था, लोकेशन वगैरह आप जानती हैं। बैटरी यूजेज वगैरह यहाँ पर देख सकते हैं, पावर सेविंग मोड वगैरह यहाँ से एनेबल वगैरह कर पाइएगा। और यहाँ पर मैंने स्पेशल फंक्शन वगैरह दिया, डिजिटल वेलबींग यहाँ पर जो है फ़ोन को आपने कितनी देर में क्या क्या यूज़ किया वो सब आपको देखने को मिल जाता है, कितने घंटे तक आपने यूज़ किया। एडिशनल सेटिंग्स मैंने बता ही दिया था। अबाउट डिवाइस में जाकर आप जो डिवाइस से रिलेटेड सारे जानकारी इन्फॉर्मेशन वगैरह यहाँ पर जो है आप डायरेक्टली देख पाएगा, स्टोरेज कितना बचा हुआ है। नेक्स्ट पे बात करें तो यहाँ पर आपको जो डायलर देखने को मिलता है वो गूगल डायलर दिया गया है, यानी कि सामने वाले को जो है पता चल जाएगा जब भी आप जो है वॉइस रिकॉर्ड वगैरह या फिर कॉल रिकॉर्ड वगैरह कर रहे हैं, सामने वाले को ऑटोमेटिकली ये बता देगा जी this call has been recorded. But अगर आप यहाँ पर जो है गूगल डायलर को इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो सिंपल है, प्ले स्टोर पे आकर यहाँ पर कलर ओएस डायलर साइड सर्च कर दीजिएगा और यहाँ पर कलर ओएस का ऑफिशियल आपको डायलर देखने को मिल जाएगा। आपको इसे ओपन करना है, ओके करना है। ओके करने के बाद यहाँ पर इसको सिलेक्ट कर लेना है और इसको सेट एज डिफ़ॉल्ट डायलर में जो है सिलेक्ट कर लेना है। अलाउ वगैरह कीजिएगा तो यहाँ पर आपको जो है ओप्पो का डायलर देखने को मिल जाएगा। और अब यहाँ पर कॉल वगैरह रिकॉर्ड कीजिएगा तो सामने वाले को पता नहीं चलेगा। इवन यहाँ पर जो है सेटिंग्स वगैरह मैं आपको दिखाऊं तो ये देखिए यहाँ पर जो है आपको कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आकर आप यहाँ पर डायरेक्टली जो है कॉल वगैरह जो है रिकॉर्ड कर सकते हैं, किसी भी पर्सन का नंबर वगैरह देकर, स्पीड डायल वगैरह। और अगर देखिएगा तो इस डायलर को आप हटा के जो है यहाँ पर आपको जो है ये वाला डायलर जो आता है इसको आप एज अ इस डायलर में जो है सिलेक्ट कर सकते हैं और इसको आप चाहें तो हटा सकते हैं, आ, हट जाएगा ये। तो कुछ इस तरीके से आप जो है डायलर को चेंज कर सकते हैं। यही नहीं, यहाँ पर काफ़ी सारे प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन देखने को मिल जाते हैं जिसके लिए आपको थर्ड पार्टी एप्लीकेशन इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है। जैसे कि यहाँ पर जो है आपका हो गया थीम स्टोर, साथ साथ अगर देखिएगा तो यहाँ पर जो है आपको गेम्स बोलकर एक ऑप्शन देखने को मिलता है, जहाँ पर आपको मोस्ट पॉपुलर गेम देखने को मिल जाता है, डायरेक्टली यहीं से ही आप इंस्टॉल कर पाएगा। और देन हमें देखने को मिल जाता है यहाँ पर म्यूजिक, फोटोज़, टूल्स पे आएगा तो यहाँ पर देखिए कंपास भी देखने को मिल जाता है, one screen screenshot, clone phone देखने को मिल जाता है। ओल्ड फ़ोन से आप डायरेक्टली जो यहाँ पर सारे डेटा वगैरह को कर सकते हैं रिकवर। और साथ साथ यहाँ पर रिकॉर्डर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, कैलकुलेटर जो कि काफ़ी बढ़िया कैलकुलेटर दिया गया है, यहाँ पर आप करेंसी वगैरह चेंज कर सकते हैं, यहाँ पर रिकॉर्ड कर सकते हैं। ये देखिए साइन थीटा कैलकुलेटर आपको ये सब जो है कैलकुलेटर में देखने को मिल जाता है। इवन यहाँ पर जो आपको एफएम रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यानी कि एफएम रेडियो यहाँ पर दिया गया है। आपको बस यहाँ पर जो है हेडफोन वगैरह लगाना है, शायद हेडफोन नहीं लगाना पड़े, हाँ हेडफोन लगाना है, देन आपका यहाँ पर जो है एफएम ऑन हो जाएगा।
साथ साथ यहाँ पर और भी बहुत सारे गेम सेंटर वगैरह ये सब जो है आपको देखने को मिल जाता है। माई फाइल दिया गया है, इसके लिए आपको थर्ड पार्टी एप्लीकेशन इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं, इस फोन में आपको अवेलेबल देखने को मिलते हैं। सो फ्रेंड्स, होपफुली आपको Oppo A78 5G का फीचर वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, जितना से जितना हो सके शेयर कीजिएगा और साथ साथ इस फोन से रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन कोई भी क्वेरी हो नीचे कमेंट में कमेंट कर सकते हैं। बाकी मिलता है आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में नए कंटेंट के साथ। अब तक के लिए टाटा बाय बाय, और यूं हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बने रहिए RJ Technicals के साथ।